Hello everyone, welcome to Brahmi academy. आज का हमारा लेक्चर है मध्य प्रदेश की जनजातियां। अभी हम मध्य प्रदेश की जनजातियों में बहुत सारे लेक्चर्स देख चुके हैं ऑलरेडी। भील जनजाति, गोंड जनजाति, बैगा, कोल, ये सारी जनजातियां हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है सहरिया जनजाति। ठीक है, सहरिया जनजाति। अब आपको एक चीज याद रखनी है, सहरिया जनजाति में या कोई भी हम जनजाति जब हम पढ़ते हैं तो क्या करते हैं, पहले देखते हैं लोकेशन, मध्य प्रदेश में वो कहाँ निवास करती है। ठीक है, फिर उसके बारे में हम डिटेल में जाते हैं। जैसे हम बात करें किसकी, भील जनजाति की। भील जनजाति आपको ये पश्चिमी एरिया में मिलेगी, मध्य प्रदेश के पश्चिमी एरिया में। भील और भील की उपजातियां, भीलाला और रथियास, बैगास जितने भी हैं आपको इस इलाके में मिलेंगे। फिर हमने पढ़ा गोंड। गोंड मैंने आपको बताया कि नर्मदा नदी के दोनों तरफ विंध्याचल और सतपुड़ा की श्रेणियों में पर्वतों में स्थित होती है आपकी गोंड जनजाति। ठीक है, तो आपको इस वाले इलाके में दोनों तरफ मिल गई। सबसे ज्यादा आपकी जनजाति कौन सी है जनसंख्या में, भील जनजाति। लेकिन अगर देखें कि उपसमूह किसका ज्यादा बड़ा है तो गोंड जनजाति का है। ठीक है, फिर हमने कोल जनजाति पढ़ी जो आपको यहाँ रीवा, सतना, सीधी इस वाले इलाके में मिलेगी। हमने बैगा देखा, बैगा आपको ये पूर्वी वाले इलाके में मिलेगा, मंडला, डिंडोली, बालाघाट, उमरिया इस वाले इलाके में। ठीक है, बैगा चक नामक मैंने आपको जगह भी बताई है। तो हमने ये सारी चीजें देख ली हैं। अब हम क्या देखेंगे, अब हम देखेंगे सहरिया जनजाति के बारे में। तो सहरिया जनजाति का याद रखिएगा, जब हमने सबसे पहला बेसिक एक डिस्कशन लिया था जनजातियों के बारे में, तो मैंने आपको बताया था कि सबसे कम जनजाति किस क्षेत्र में है, कहाँ पे है, ये आपको मिलेगी मुरैना, भिंड और दतिया वाले इलाके में। सबसे कम जनजाति वहां पे पाई जाती है मध्य प्रदेश में। उसके अलावा जो आपका श्योपुर वाला इलाका है, यहाँ पे ग्वालियर हो गया, शिवपुरी हो गया, गुना हो गया, इस वाले इलाके में आपको कौन सी मिलेगी, सहरिया जनजाति। ठीक है, सहरिया जनजाति। तो ये आपके जो नॉर्थ वाला सेक्शन है यहाँ पे आपको मिलेगी सहरिया जनजाति। ठीक है, फिर हम देखते हैं सर्वाधिक इसका घनत्व कहाँ पे है, तो इसका घनत्व है ग्वालियर में सर्वाधिक। ठीक है, तो ग्वालियर में कहाँ पे मिलेगा आपको इसका घनत्व, लेकिन मेन निवास स्थान देखें तो वो कहाँ पे मिलेगा आपको, शाहबाद के जंगल, जो आपका शाहबाद का जंगल है वहां पे, कोटा और गुना के मध्य इस वाले इलाके में। अब ये भी याद रखिएगा कि ये जो जनजातियां हैं वो किसी एक स्टेट में नहीं है, है ना, आपको बगल वाले में राजस्थान वाले इलाके में भी मिलेगी। जैसे भील जनजाति आपको राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश सभी राज्यों में मिलेगी। ऐसे गोंड जनजाति तो आपके पूरे भारत की सबसे बड़ी जनजाति है, वो इस पूरे इलाके में आपके मिलती है, है ना। मध्य प्रदेश के अलावा भी बहुत सारे स्टेट्स में, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, बहुत सारे राज्यों में मिलती है। ठीक है, तो ये बिल्कुल दिमाग में नहीं रखना है कि यहाँ पे आपकी सहरिया बिल्कुल उतने में ही मिलेगी। ठीक है, गुना और उसके उस वाले इलाके में जो आपका जंगल वाला इलाका है वहां पे मिलेगी आपको सहरिया जनजाति। ठीक है, एक चीज क्या याद रखना है कि ये आपकी, ये खुद को क्या भीलों का छोटा भाई मानती है खुद को। ठीक है, तो ये हो गया आपका भील वाला इलाका, और भील वाले इलाके के जस्ट ऊपर ये हो गया आपका भील वाला इलाका, और ये सहरिया जो है अपने आप को छोटा भाई मानती है भीलों की। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर एक चीज और आपको क्या याद रखना है, अति पिछड़ी जनजाति का दर्जा प्राप्त है। मध्य प्रदेश में आपको, मध्य प्रदेश में आपको तीन जनजातियां ऐसी मिलेंगी जिनको किसका दर्जा प्राप्त है, अति पिछड़ी जनजाति का। तीन जनजातियां ऐसी हैं जो अति पिछड़ी जनजाति में आती हैं। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। ठीक है, पी वी टी जी, ये आपने बहुत बार सुना होगा। केंद्र सरकार जो है वो घोषित करती है अति पिछड़ी जनजाति। तो अति पिछड़ी जनजाति में मध्य प्रदेश का अगर देखें तो कौन कौन सी है, एक तो है आपकी सहरिया, तो ये तो हम देख ही रहे हैं। दूसरा हो गई आपकी भारिया, और तीसरा हो गया बैगा। बैगा के बारे में हम अभी देख ही चुके हैं, भारिया के बारे में अभी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये हो गया बैगा, भारिया, सहरिया। इसको रिलेट कैसे कर सकते हैं, सहरिया का तो आप उठाएंगे शहर, सिटी की बात कर रही हूं मैं, तो शहर, शहर में हम जाते हैं बैग का भार लेके। जब आप शहर जाएंगे, काम वाम करने भी जाएंगे ट्राइबल हमारे, तो बहुत भारी बैग लेकर जाते हैं। तो सहरिया, बैगा, भारिया, ये तीन किसमें आती हैं, अति पिछड़ी जनजाति में, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। ठीक है, मध्य प्रदेश की तीन ही हैं। उसके अलावा ये खुद को भीलों का छोटा भाई मानते हैं। एरिया मैंने बता दिया, ये शाहबाद के जंगल, गुना वाला इलाका, गुना, शिवपुरी, ग्वालियर, श्योपुर, इस वाले इलाके में आपको सहरिया जनजाति मिलेगी। अल्टीमेटली आपको याद रखना है मध्य प्रदेश के नॉर्थ वाले इलाके में आपको सहरिया जनजाति मिलेगी। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखिए, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, तो ये है पारसी शब्द शहर से, जिसका अर्थ होता है जंगल। आप देखेंगे ये जंगल वाले इलाके में रहती है। जैसे आपके गोंड पर्वत वाले इलाके में रहते हैं तो उनका गोंड कोंड पर्वत से मिलता हुआ आ गया शब्द। ऐसे ही इनका पारसी शब्द शहर है, यहाँ से उत्पत्ति हुई है, जिसका मतलब होता है जंगल, क्योंकि ये जंगल वाले इलाके में रहते हैं। ठीक है, इसके अलावा एक और मतलब निकलता है सहरिया का, सह प्लस हरिया, ये हो गया शेर के साथ। तो ये बहुत सारे मतलब आपके हिस्टोरियंस हैं, विद्वान हैं, जो अलग-अलग मतलब निकालते हैं उस शब्द का। ठीक है, और ये कोलरियन परिवार की जनजाति है, कोलोरियन या कोलरियन आप कह सकते हैं, परिवार की जनजाति है। ठीक है, फिर देखते हैं निवास स्थल, निवास स्थल एक तो ये समतल मैदान में समूह में रहते हैं, जंगल वाला इलाका है, समतल मैदान है, वहां पे ये समूह में रहते हैं। इनकी बसावट को कहते हैं सहराना। वैसे भी सहरिया है, सहरिया कहाँ पे रहेंगे? सहराना में, ठीक है। तो ये जो आपकी बसावट है ये कहलाती है सहराना। आप ऐसे मानिए कि समूह में रहते हैं मतलब बहुत सारे घर एक साथ ऐसे बने होते हैं, ठीक है, बहुत सारे घर आपके ऐसे एक साथ बने होते हैं और ये लोग क्या करते हैं, एक साथ घर बना दिया और सबकी छत एक साथ बना दी, मतलब ऐसा मान लीजिए कि ये सबकी छत बना दी एक साथ, ठीक है। तो ये पूरा जो स्ट्रक्चर है आपका, ये बसावट कहलाती है सहराना। वैसे भी सहराना सहरिया वर्ड से मैच करता हुआ है तो दिक्कत नहीं होगी याद करने में। फिर मकान के बीच में एक बनता है बंगला, मकान के बीच में एक रहता है बंगला। ऐसा मानिए कि बहुत सारे मकान है, बीच में एक बड़ा सा बंगला टाइप का बना हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका बीच में, ये हो गया बंगला, ठीक है, ये हो गया आपका बंगला। ये बंगला नामक जो स्थान होता है ये धर्मशाला या सामुदायिक भवन टाइप का होता है, ठीक है। तो बीच में आपका क्या बनाते हैं, सामुदायिक भवन बनाते हैं, ठीक है, धर्मशाला बनाते हैं सहरिया जनजाति वाले। ओवरऑल हो गया आपका सहराना, बीच में जो बना दिया उसको बना दिया बंगला, बंगला है आपका सामुदायिक भवन या धर्मशाला, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए, राजनीतिक व्यवस्था की बात करते हैं यहाँ पे। अभी हमने देख लिया रहते कैसे हैं, समतल वाले इलाके में जंगल है लेकिन थोड़ा समतल है, समतल में वो भी समूह में रह रहे हैं साथ में, ठीक है। फिर जो आपकी सबसे छोटी इकाई है वो है कुटुंब। अब जैसे मान लीजिए ये बहुत सारे घर बने हुए हैं एक साथ, तो हम ये पर्टिकुलरली एक घर की बात कर रहे हैं, एक घर में कोई एक परिवार रह रहा है, तो जो परिवार है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है कुटुंब। वैसे भी आपने ये कुटुंब वर्ड सुना होगा तो ये भी याद करने में परेशानी नहीं होगी। तो सबसे छोटा जो छोटी इकाई है, पारिवारिक इकाई है, वो कहलाती है आपकी कुटुंब, ठीक है। कुटुंब का जो मुखिया होता है वो कहलाता है मुखिया, मतलब हमने मुखिया को मुखिया ही नाम दिया है। ऐसा मान लीजिए एक फैमिली है, मम्मी पापा हैं, दो तीन बच्चे हैं, तो जो पापा हैं, जो मुखिया हैं, हम उनको मुखिया ही बोल रहे हैं, ठीक है। तो कुटुंब का मुखिया कौन हो गया आपका, मुखिया, ठीक है। तो हमने नाम चेंज नहीं किया, हमने मुखिया को मुखिया ही रहने दिया, तो ये हो गया मुखिया। फिर सहराना का प्रमुख, मैंने बताया एक पूरी ऐसे व्यवस्था होती है और इस पूरे सहराना का प्रमुख कौन होता है, तो ये होता है आपका मुखिया पटेल। आपको ये क्वेश्चन मिलेगा 2021 में आया है शायद mppsc prelims में, 21 या 22 में, सहराना का प्रमुख है ना, मतलब ये खुटिया पटेल किससे संबंधित है, किस जनजाति से संबंधित है, तो वहां पे मुखिया की जगह क्या यूज किया हुआ था, खुटिया, खुटिया पटेल।
तो ये भी याद रखिएगा। फिर आपको पटेल पे फोकस करना है, ठीक है। तो पटेल जो है सहराना का हेड कौन होता है? मुखिया पटेल या खुटिया पटेल, ठीक है। और ये पटेल का पद जो है वंशानुगत होता है, ये भी याद रखिएगा। तो आपका सहराना पहले पारिवारिक इकाई की बात करें, मतलब हम एक घर की बात करेंगे तो वो कहलाएगा कुटुंब, उसका प्रमुख कहलाएगा मुखिया। उसके अलावा पूरे सहराना की बात करें तो उसका मुखिया कहलाएगा मुखिया पटेल, ठीक है। इसके अलावा अन्य सदस्य कौन-कौन होंगे, जैसे हम पढ़ते हैं ना पंचायत व्यवस्था है तो अन्य पंच कौन-कौन से होंगे, तो ऐसे ही इसके अन्य सदस्य कौन-कौन होंगे, जैसे हो गया आपका कोटवार, छोपा, बराई, अधनारिया, तो ये अन्य सदस्य हो गए हमारे सहराना के, ठीक है। प्रमुख आपका हो गया पटेल, मुखिया पटेल या खुटिया पटेल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, फिर यहाँ है आपका त्योहार जो है हिंदू पर्व, दशहरा, दीपावली। अभी हमने कोल जनजाति के बारे में भी देखा था कि हिंदू धर्म को काफी अच्छे से अडॉप्ट कर लिया। ऐसा आप मान के चलिए कि एक ट्राइबल इलाका है, जंगल में रह रहे हैं या पहाड़ों में रह रहे हैं, लेकिन वो कांटेक्ट में किसके आ गए हैं? हिंदू धर्म के। तो हिंदू धर्म में आने के बाद, कांटेक्ट में आने के बाद क्या किया उन्होंने? दशहरा, दीपावली, रामनवमी, ये सारी चीजें मनाना, सेलिब्रेट करना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो त्योहार आपके जो सहरिया जनजाति है वो भी किससे रिलेटेड है? हिंदू धर्म वाले ही, ठीक है। फिर उसके अलावा याद रखिएगा टोना टोटका, भूत प्रेत पर ये विश्वास रखते हैं। मतलब मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आई है या किसी को कोई बीमारी है तो ये टोना टोटका पे भरोसा रखते हैं। आज, आज के टाइम पे भी आप बहुत जगह देखेंगे गांव में स्पेशली कि कुछ भी प्रॉब्लम आती है या ऐसा लगता है किसी की तबीयत खराब है तो उनको सबसे पहले दिमाग में ये आता है कि भूत प्रेत की प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो झाड़ फूक करवाते हैं। तो ऐसे ही सहरिया जनजाति में भी टोना टोटका, भूत प्रेत, इन सब में विश्वास रखा जाता है, ठीक है। उसके अलावा इसकी संस्कृति में याद रखिएगा, इनकी संस्कृति में आपको कहावतें मिलेंगी, गीत मिलेंगी, पहेलियां मिलेंगी, जैसे पांडवों की कथा मिलेगी, जानकी विवाह, ये सारी चीजें सहरिया में काफी फेमस है। सहरिया की खुद की कुछ कहावतें बहुत ज्यादा फेमस है, पहेलियां बहुत ज्यादा फेमस है। तो ये चीज याद रखिएगा सहरिया जनजाति से, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या हुआ आपका नृत्य। आपको पता है नृत्य हमें मतलब हर में हमने अलग-अलग देखा है। भील जनजाति का हो गया आपका घूमर, गौर, उसके अलावा जो आपके सैला कर्मा है, कोरकू का देखा, गोंड जनजाति में सैला कर्मा है ना। उसके अलावा मैंने बहुत सारे आपको ट्रिक के माध्यम से भी बताए हैं, इसको भी हम ट्रिक के माध्यम से देखेंगे, ठीक है। अच्छा, जिसको ट्रिक समझ में नहीं आती या लगता है कि जबरदस्ती मैं ट्रिक बना रही हूँ, तो वो बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आप ट्रिक ले समझें या ट्रिक को याद करें, ठीक है। ये उन लोगों के लिए है जिसको ट्रिक समझ में आ रही है, जिनको पसंद आ रही है कि हाँ ठीक है, हमें याद हो जाता है इससे, ठीक है। तो जबरदस्ती ये कमेंट करने का कोई मतलब नहीं है कि आप बताएं कि ट्रिक जबरदस्ती आप बता रहे हो, हर जगह ट्रिक क्यों बना रहे हो, ठीक है। कुछ लोगों को भी इससे अगर फायदा मिल रहा है तो मेरा फोकस उन लोगों पे है जो सर्वज्ञानी है, उनको जरूरत ही नहीं है किसी चीज की।
यहाँ पे नृत्य जो है वो है आपका लहंगी, दुलदुल घोड़ी और रागनी। ट्रिक कैसे बना सकते हैं? ट्रिक मतलब हमें ऐसा रिलेट करना है, एक ऐसी स्टोरी बनानी है जो आपके दिमाग में छप जाए, ठीक है। जैसे आपकी हो गई रागनी, जो हमारी रागनी है वो लहंगा पहनकर, लहंगा पहनकर घोड़ी पर बैठकर जा रही है अपनी शादी में, ठीक है, घोड़ी पर बैठकर जा रही है अपनी शादी में, या जय, मतलब जयमाला में भी आप मान सकते हैं, जयला जो उसका जयमाला हो रहा है, जयमाल हो रहा है या शादी हो रही है, स्टेज तक जो जाते हैं ना, तो अलग-अलग लोग मतलब कभी गाड़ी से जाते हैं, कभी बुलेट से जा रहे हैं, कभी कार से जा रहे हैं। तो हमारी जो रागनी है लहंगा वहंगा पहन के बढ़िया तैयार है दुल्हन की तरह, और वो घोड़ी में बैठ के जा रही है, ठीक है। तो रागनी, लहंगी और दुलदुल घोड़ी रिलेट किससे करना है? शहर से। और ये सारी चीजें कहाँ हो सकती हैं? शहर में हो सकती हैं। अगर गांव में कोई करने लग गया तो मतलब, अ, मार के भगाई देंगे कि तुम शादी मत करो, है ना। कोई दुल्हन अगर इसकी डिमांड करने लग गई कि मुझे घोड़ी में बैठ के स्टेज पे जाना है, तो ये सब कहाँ चल रहा है? शहर में चल रहा है। तो हमारी रागनी दीदी है शहर की, उन्होंने डिमांड करी कि स्टेज पे हमें घोड़ी पे बैठ के जाना है, ठीक है। तो बढ़िया लहंगी, दुलदुल घोड़ी और रागनी, ये तीनों आपके रिलेट हो गए किससे? शहर से, मतलब सहरिया जनजाति से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अच्छा जिन्हें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है ट्रिक से, मैं उनके लिए ये बता दूं कि आप बहुत बार पढ़िए किसी एक चीज को, फिर उसको दो तीन महीने चार महीने तक नहीं पढ़िए, और फिर उसके बाद आप देखिए कि आपको वो चीज याद है कि नहीं है। उसके अलावा कोई आप चीज ट्रिक से याद करिए, सिर्फ दो से तीन बार रिवीजन करिए, फिर आप उसको चार महीने बाद भी देखिए आपको वो याद रहती है कि नहीं रहती है। इससे पता चल जाएगा कि ट्रिक की या किसी चीज को कनेक्ट करके पढ़ने का रिलेवेंस क्या है, महत्व क्या है, ठीक है। इससे ही आपको आंसर मिल जाएगा इस चीज का कि हमें रिलेट करके या ट्रिक के माध्यम से पढ़ना चाहिए या नहीं। यहाँ पे विशेष में देखिए, ये सीता माता की क्या करते हैं, पूजा करते हैं। आपने देखा अलग-अलग शारदा माता की पूजा कर रहे हैं कोल जनजाति वाले, ऐसे ही सीता माता की कौन पूजा कर रहा है, आपके सहरिया जनजाति वाले। शबरी माता भी हमने पढ़ा है कोल जनजाति से रिलेटेड, शबरी माता को पूछते हैं कोल जनजाति। तो ये जो आपके अलग-अलग है ना छोटे-छोटे फैक्ट, शबरी माता को कौन पूज रहा है, फिर सीता माता को कौन मानता है, तो ये जरूर याद रखिएगा। तो शहर वाले जो हैं, शहर वाले, शहर वाले सीता माता को बहुत मानते हैं, ठीक है। ये सीता माता शहर में रह ही नहीं पाई, उनको कभी, अ, मतलब वनवास जाना पड़ गया, फिर उनको बाद में जंगल में जाना पड़ गया, तो सीता माता शहर में रह ही नहीं पाई, ठीक है। फिर उसके बाद आता है क्षय रोग से ग्रसित। इनके ऊपर एक मतलब रिसर्च की गई थी, तो पाया गया कि ये ट्यूबरकुलोसिस से बहुत ज्यादा ग्रसित है ये जनजाति आपकी, है ना। तो सहरिया जनजाति एक तो किस लिए फेमस है, एक फेमस है कुपोषण के लिए, ये भी याद रखिएगा कि सबसे कुपोषित जनजाति आपकी सहरिया जनजाति है। मतलब शहर वाले जो हैं फास्ट फ़ूड इतना खा रहे हैं कि वो कुपोषित हो गए हैं, ठीक है। तो शहर वाले हैं आपके कुपोषित, क्योंकि क्या खा रहे हैं वो, फास्ट फ़ूड बहुत खा रहे हैं, ठीक है, पिज्जा बर्गर यही सब खा रहे हैं, इसलिए क्या है, कुपोषित है। और इसके अलावा क्षय रोग भी बहुत ज्यादा है, टीबी भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो याद रखिएगा ट्यूबरकुलोसिस जो है, रिसर्च में पाया गया कि इनमें सहरिया जनजातियों में ट्यूबरकुलोसिस जो है वो बहुत ज्यादा है, मतलब उसकी जो बीमारी है बहुत सारे लोगों में पाई गई, ठीक है। फिर सहरिया जनजाति का आपको संग्रहालय कहाँ मिलेगा, श्योपुर में मिलेगा, और इन्हें जड़ी बूटियों का ज्ञान होता है। सीधी बात है, ये जंगल में रह रहे हैं, जंगल में रह रहे हैं तो इन्हें जड़ी बूटियों का ज्ञान होगा ही होगा। एक टाइम के बाद अपने आसपास की चीजें वो ऑब्जर्व करेंगे, फिर देखेंगे कि हमें बीमारी होती है तो कौन सा पेड़ पौधा यूज आ सकता है हमारे, तो जड़ी बूटियों का ज्ञान तो होगा ही, ठीक है। तो ये हो गया आपका शहरिया जनजाति की उनको जड़ी बूटियों का ज्ञान है, सीता माता की पूजा कर रहे हैं, क्षय रोग से ग्रसित है, कुपोषण से ग्रसित है क्योंकि शहर में रहते हैं, फास्ट फूड खा रहे हैं, और संग्रहालय मिलेगा आपको श्योपुर में, ठीक है। और एक चीज यहाँ पे आप याद रखिएगा, आप जब प्रीलिम्स का पेपर देखेंगे तो आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन भी मिलेंगे जो जरूरी नहीं है कि आपने पढ़ा हो कहीं ना कहीं, लेकिन आप अगर लोकेशन जानते हैं कि कौन सी जनजाति कहाँ पे है, उससे भी एलिमिनेशन मेथड से आप वो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। जैसे एक बार बैगा विकासखंड के बारे में पूछा गया था कि उनमें से कौन सा जिला, उस कौन से जिले में बैगा विकासखंड नहीं है। अब आपको पता है कि बैगा कौन-कौन से एरिया में निवास करती है, तो सीधी बात है अगर उस एरिया के अलावा कोई और जिला है ऑप्शन में तो वही ऑप्शन होगा, है ना। तो ये भी याद रखिएगा कि आपको जगह क्यों पढ़नी चाहिए। अब हम ओवरऑल देख लेते हैं कि सहरिया जनजाति में आपको सबसे पहले आपने देखा कि शहर वर्ड से बना हुआ है, फिर लोकेशन देखिए, क्षेत्र, क्षेत्र में आपको याद रखना है ग्वालियर है, ठीक है, ग्वालियर के अलावा गुना है, शिवपुरी, जो मेन मेन एरिया है हम उसकी बात कर रहे हैं, शिवपुरी है, ठीक है। फिर इसके अलावा हमने नृत्य पढ़े, नृत्य कौन सा था, एक तो हमारी रागनी दीदी थी, रागनी दीदी घोड़ी पे बैठ के दुलदुल घोड़ी कहाँ जा रही थी, लहंगी, अपनी लहंगा वहंगा पहन के अपनी शादी में जा रही थी, ठीक है। फिर ये सीता माता की क्या कर रहे हैं, सीता माता की पूजा कर रहे हैं, इनको ट्यूबरकुलोसिस भी है, इनका कुपोषण भी है, कुपोषण बहुत ज्यादा है इनमें, ठीक है। इसके अलावा क्या देखा हमने, आ, सीता माता हो गया। इसके अलावा सहराना के बारे में याद रखिएगा, सहराना ये जो बसावट है इनकी ये कहलाती है सहराना, जो इनका मुख होता है प्रमुख, सहराना का जो प्रमुख होता है वो कहलाता है खुटिया पटे, पटेल या मुखिया पटेल, ठीक है। उसके अलावा हमने क्या बताया, सबसे छोटी पारिवारिक इकाई कुटुंब कहलाती है और इसका प्रमुख कहलाता है मुखिया। इन्हें जड़ी बूटियों का ज्ञान होता है, ठीक है, जड़ी बूटी।
तो ये सारी चीजें जिस किससे रिलेटेड हो गई आपकी, सहरिया जनजाति से रिलेटेड, ठीक है। और हमारे बहुत सारे बैचेस चल रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड, प्रीलिम्स, मेंस से रिलेटेड, मेंस का फाउंडेशन बैच है, उसके अलावा आपका जो मेंटरशिप बैच है वो भी है, जिसमें आपको बहुत सारी चीजें, कैसे आंसर राइटिंग करनी है, आप क्या गलतियां करते हैं, वन टू वन आपको मेंटरशिप दी जाएगी, ठीक है। तो आपको कोई भी डाउट है तो आप six two six one seven five nine two zero nine इस नंबर पे कॉल करके अपनी इंक्वायरी कर सकते हैं। कोई भी इंक्वायरी है, अगर आपको किसी बैच के बारे में पूछना है या किसी और चीज़ के बारे में भी डाउट है, हम जो लेक्चर देख रहे हैं उसमें भी अगर कोई डाउट है तो आप इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।